Hello and welcome to the Polity Weekly Current Affairs on YouTube channel of Competition Community. मैं हूं निखत परवीन खान और आज के इस current affairs के सेशन में हम इस मंथ की स्टार्टिंग यानी कि फ़र्स्ट मई से लेकर के टेंथ मई तक का जितना current affairs है उसको कवर करने वाले हैं। पॉलिटी के सेक्शन से रिलेटेड नेशनल और इंटरनेशनल जितनी इंपॉर्टेंट न्यूज़ रही है उससे रिलेटेड डायनेमिक और स्टैटिक पार्ट जो भी आपके एग्जाम से रिलेवेंट है उसको हम कवर करेंगे। मैं हमेशा दोहराती हूँ कि पॉलिटी से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें तो नहीं रहती हैं, पर फिर भी कुछ चीज़ें रहती हैं, जैसे कि किसी प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट का अपॉइंटमेंट, कोई ऐसा बिल जो हमारे संसद में या विधानसभा में पारित हुआ हो, कोई ऐसा आयोग जो बना हो जिसका कोर लेना देना आपकी पॉलिटी से है, उन चीज़ों को हम कवर करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम न्यूज़ एट अ ग्लांस देखते हैं कि क्या-क्या इस वीक या मैं कहूँ इस मंथ की स्टार्टिंग में से लेकर अब तक इम्पोर्टेंट न्यूज़ रही। तो फर्स्ट न्यूज़ जो कवर होगी वो होगी भारतीय प्रधानमंत्री की यूरोपीय देशों की यात्रा। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हाल ही में three day three nation visit किया, उस पर नज़र डालेंगे। एक इम्पॉर्टेंट आपकी पॉलिटी से रिलेटेड, खासतौर पे इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड न्यूज़ है। दूसरी, इसी सिलसिले में या इसी विजिट के दौरान इंडिया और नॉर्डिक देशों के बीच में एक बायलैटरल डायलॉग भी हुआ, उस पर भी हम नज़र डालेंगे। फिलीपींस और उसके बाद साउथ कोरिया, इन दोनों ही देशों को अपने नए राज्य प्रमुख मिले हैं। तो कौन नए राज्य प्रमुख हुए हैं और इन देशों के बारे में कुछ और जानकारियां हम हासिल करेंगे। और लास्ट न्यूज़ जो कवर करेंगे वो होगा कि जम्मू कश्मीर में विधानसभा और संसदीय क्षेत्रों का परिसीमन किया गया है, उसका डिलिमिटेशन आयोग द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है। तो क्या कुछ उसमें कहा गया और क्या होता है परिसीमन आयोग, इस पर हम नज़र डालेंगे। ठीक है, तो कुछ न्यूज़ अपॉइंटमेंट से रिलेटेड है, कुछ न्यूज़ पॉलिटिकल जो विजिट है हमारे पीएम की उससे रिलेटेड है, और एक न्यूज़ जो है एक रिपोर्ट से रिलेटेड है। फाइन, तो चलिए एक एक करके हम न्यूज़ पर आगे बढ़ते हैं। Let's first have a look on the Prime Minister's recent three day three nation visit which took place a week ago. एक हफ्ते पहले ये तीन देशों की तीन दिवसीय यात्रा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की थी, जो कि इस वर्ष इनकी पहली विदेश यात्रा मानी जाती है। Three day three nation visit, इस वर्ष इनकी पहली विदेश यात्रा। और ये तीन देश थे जर्मनी, डेनमार्क और फ्रांस, यानी इन्होंने यूरोपीय देशों की यात्रा की, जिसमें खासतौर पर अगर हम डेनमार्क देखें तो डेनमार्क में इनकी पहली यात्रा है। It is the first visit of प्रधानमंत्री मोदी इन डेनमार्क। ठीक है, तो फ्रांस, डेनमार्क और जर्मनी, ये तीन देशों की यात्रा की है। फ्रांस से फिर फाइनली रिटर्न हुए आफ्टर थ्री डेज। ठीक है, तो जर्मनी, डेनमार्क और फ्रांस ये तीन देशों की यात्रा हुई है। तो आपको ये तीन देशों में इन्होंने किनसे मुलाकात की ये भी याद रखना है, इनके काउंटर पार्ट कौन थे, किन्होंने उनको वहाँ पर रिसीव किया या वहाँ के कौन से हेड ने नरेंद्र मोदी से बातचीत की, ये आप याद रखें। ये तीनों ही देशों की जो यात्रा थी उसका बैकड्रॉप क्या था, मतलब कि क्यों यात्रा की गई, किस उद्देश्य को लेकर की गई, ये भी ध्यान में रखें। तो ऐसा है कि ये जो ती-, तीन दिवसीय यूरोपीय देशों की यात्रा है फ्रांस, जर्मनी और डेनमार्क की, इसका मेन जो मोटिव था ट्रेड, ग्रीन टेक्नोलॉजी, इनोवेशन और एनर्जी सेक्टर। क्या कहा मैंने? Trade, green technology, innovation and energy. ठीक है, तो energy, trade, green technology and innovation, ऊर्जा, व्यापार, ठीक, हरित प्रौद्योगिकी और नवाचार, ये तीन चार चीज़ों में निवेश को बढ़ावा देने के लिए इन तीन चार सेक्टर्स में भारत और इन देशों के बीच के जो रिलेशंस हैं, बायलैटरल रिलेशंस, उनको बेहतर करने के लिए यात्रा नरेंद्र मोदी ने की। ठीक है, तो three day three nation visit किया इन्होंने। और इसमें ये सबसे पहले हम देखते हैं जर्मनी के बारे में। तो देखिए, एक तो आपने बत-, आपने देखा कि किस बैकड्रॉप में हुई, तो इन तीन चार सेक्टर्स के लिए हुई। जर्मनी में ये मिले अपने काउंटर पार्ट वहाँ के चांसलर ओलाफ शोल्स से। ओलाफ शोल्स, हम्म। जर्मनी में इनकी मुलाकात हुई ओलाफ शोल्स से। ठीक है, यहीं पे और आप तीनों के ही देख लीजिए, जर्मनी में ओलाफ शोल्स से मिले जो जर्मनी के चांसलर हैं। फिर जो डेनमार्क है वहाँ पे इन्होंने अपने काउंटर पार्ट मेट फ्रेडरिक्सन से मुलाकात की, मेट फ्रेडरिक्सन। और तीसरा फ्रांस में अभी नवनिर्वाचित वहाँ के जो राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रों, इनसे मुलाकात की। ठीक है, तो ओलाफ शोल्स, देन डेनमार्क में इनकी पहली यात्रा थी, मेट फ्रेडरिक्सन से मुलाकात की इन्होंने, और उसके बाद तीसरे जगह गई है फ्रांस, इमैनुअल मैक्रोन से इन्होंने मुलाकात की। जो मेन फोकस था वो व्यापार, रक्षा प्रौद्योगिकी को ध्यान में रखकर ये वार्तालाप हुई, ज़्यादा डायलॉग्स हुए। जर्मनी की बात करें तो हम जो चीज़ें लिखी गई एक बार उसे पढ़ते हैं। देखिए, ये जो तीनों ही यात्रा है इसमें ख़ास तौर पर आप ध्यान रखें, यूरोपीय यात्रा तब हुई है जब वहाँ पे रूस यूक्रेन युद्ध का संकट ऑलरेडी चल रहा है और विश्व स्तर पर महामारी के बाद इकोनॉमिक रिकवरी पर पूरे देश फोकस कर रहे हैं। तो जाहिर सी बात है इस यात्रा में रूस यूक्रेन पर के बीच में शांति स्थापित करना और यूरोप में इसका कैसे प्रभाव ना पड़े, यूरोप और भारत के बीच के संबंधों पर इसका प्रभाव कैसे ना पड़े, इस पर वार्ता हुई। दूसरा ये कि पोस्ट पेंडेमिक इकोनॉमिक रिकवरी कैसी की जाए, दोनों देशों ने अपने अपने एक ख्याल साझा किए कि कैसे महामारी के बाद से अर्थव्यवस्था को फिर से पटरी पर लाया जा सके। तो जितनी भी अभी यात्राएं हो रही है, चाहे भारत में विदेशियों की यात्रा हो या हमारे प्रमुखों की विदेश यात्रा हो, उसमें दो मुद्दे हमेशा ही रहते हैं कि महामारी के बाद आगे क्या, और दूसरा रूस यूक्रेन संकट। और ख़ासतौर पर अगर बात यूरोपीय देशों की होती है तब तो रूस यूक्रेन संकट का प्रभाव और उसके सॉल्यूशंस पर बात ज़रूर होती है। ठीक है, ध्यान रखिए इस बात को। ठीक, तो रूस यूक्रेन युद्ध में जर्मनी महत्वपूर्ण रणनीतिक विकल्प बना है। इसने रूस पर अपनी ऊर्जा निर्भरता को कम करने के साथ रक्षा खर्च बढ़ाने का फैसला किया। ये द्वितीय विश्व युद्ध के बाद की स्थिति को देखते हुए महत्वपूर्ण कदम है। भारत भी रक्षा आपूर्ति के लिए रूस पर निर्भर है, अतः भारत और जर्मनी का रणनीतिक विकल्पों पर आपस में नोट्स का आदान प्रदान करना और अपने अपनी ज़रूरतों के लिए रूस से दूर जाना महत्वपूर्ण होगा। तो अभी ऐसा है कि आप जानते हैं यूरोप के बहुत सारे देश रूस की यूक्रेन के साथ जो भी उनकी नीतियां हैं उसके ख़िलाफ़ हैं और उस वजह से वो रूस पर अपनी निर्भरता को कम कर रहे हैं। यही जर्मनी भी कर रहा है। जर्मनी जो है वो एनर्जी सेक्टर पर रूस, रूस पर निर्भर है और इस वजह से वो एनर्जी सेक्टर में रूस पर से निर्भरता कम कर रहा है। और हम, हम तो आप जानते ही हैं कि इंडिया डिफेंस सेक्टर पर रूस पर काफ़ी ज़्यादा निर्भर है। हमने काफ़ी चीज़ें, काफ़ी टेक्नोलॉजी वहाँ से इंपोर्ट कराई, काफ़ी सपोर्ट वहाँ से लिया। ठीक है, तो ऊर्जा में वो लोग पीछे हट रहे हैं, हम रक्षा पर काफ़ी रूस पर निर्भर है। तो रूस यूक्रेन वॉर होता है तो जाहिर सी बात है इसका हमारे और रूस के रक्षा सौदों पर भी कहीं ना कहीं असर पड़ने की गुंजाइश होती है। तो ये देख रहे हैं कि ऊर्जा और रक्षा वाले सेक्टर में क्यों ना म्यूचुअली कुछ ना कुछ आगे बढ़कर काम करें इंडिया और जर्मनी। तो जो भी बातचीत हुई वो एक तो एनर्जी सेक्टर और दूसरे डिफेंस सेक्टर के म्यूचुअल एमओयूज पर, म्यूचुअल ट्रीटीज़ पर हुई है। ठीक है, तो सारे डायलॉग खासतौर पर एनर्जी और डिफेंस पर आधारित है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट डेनमार्क। जैसे कि मैंने कहा ये पीएम मोदी की पहले डेनमार्क यात्रा थी और वहाँ पे उन्होंने मैट फ्रेडरिक्सन से मुलाकात की जो उनके डेनमार्क के काउंटर पार्ट हैं। और डेनमार्क जो है, अभी जो आपने अगली न्यूज़ पढ़ी थी नॉर्डिक देश, नॉर्डिक देश के जो पांच देश है उसमें से सबसे मेन देश है और एक्चुअली में यहीं पर नॉर्डिक देशों की वो समिट हुई थी जो अगली न्यूज़ में हम कवर करने वाले हैं। ठीक, तो नॉर्डिक देशों को लेकर ही यहाँ पे कुछ बातें की गई हैं। ठीक, आ, एक बार हम रीडिंग कर लेते हैं। नॉर्डिक देश नवाचार, स्वच्छ ऊर्जा, हरित प्रौद्योगिकी, शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल, मानवाधिकार एवं कानून के शासन में अग्रणी है। इन देशों के साथ सहयोग भारत के लिए अपनी ताकत का विस्तार करने हेतु बहुत बड़ा अवसर प्रस्तुत करता है। साथ ही भारत अपने बड़े बाजार के कारण इन देशों के लिए भी अवसर प्रस्तुत करता है।
भारत द्वारा कई नई प्रमुख योजनाएं शुरू की गई जिसमें नॉर्डिक देश सक्रिय रूप से भाग ले सकते हैं और अपनी विशेषज्ञता प्रदान कर सकते हैं, जैसे कि मेक इन इंडिया, जैसे smart cities mission, startup India और स्वच्छ गंगा। हम जानते ही हैं, अभी कुछ current affairs पहले, कुछ वीक्स पहले मैंने इंडिया फिनलैंड रिलेशंस और डायलॉग्स के बारे में बताया था, तब भी मैंने बताया था कि किस तरह से उस तरफ के जो देश होते हैं वो इनोवेशन में, टेक्नोलॉजी में, ग्रीन टेक्नोलॉजी में, ह्यूमन स्टैंडर्ड में काफ़ी ज़्यादा, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो होती है उसमें काफ़ी ज़्यादा अग्रणी है और उसका फ़ायदा इंडिया उठा सकती है। ठीक है, साथ ही साथ वो छोटे-छोटे देश हैं, वहाँ पे ज़्यादा पॉपुलेशन नहीं है, इसलिए उनके पास जो भी टेक्नोलॉजी है, जो भी इनोवेशन है, उन प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए उनको मार्केट चाहिए और इंडिया हमेशा से यही करता है, दूसरे देशों को अपना मार्केट प्रोवाइड करते हुए, क्योंकि यहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। कुल मिलाकर के हम उनको मार्केट देते हैं, वो हमको टेक्नोलॉजी देते हैं और इन्हीं चीज़ों पर आधारित डेनमार्क और इंडिया का ये आ, कह सकते हैं डायलॉग भी था। ठीक है, और तीसरा जो है वो फ्रांस की यात्रा थी जो पीएम मोदी ने की थी। हिंद महासागर में साझा हित इनका पहला मुद्दा था जिस पर इन्होंने चर्चा की है इमैनुअल मैक्रोन से। जो आपका इंडियन ओशन है वहाँ पे ना फ्रांस के बहुत सारे कॉलोनीज है, छोटे-छोटे द्वीप जैसे कि रीयूनियन द्वीप वगैरह वगैरह, तो वहाँ पर कैसे उस एरिया में इंडिया और फ्रांस दोनों को फ़ायदा पहुँच सके, इस पर चर्चा हुई। दूसरा, आतंकवाद के मुकाबले में दोनों देश साथ दिखे। आतंकवाद का जो मसला इंडिया बार बार उठाता आ रहा है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, उस पर फ्रांस ने उसको सपोर्ट किया, हमें सपोर्ट किया और दोनों देशों ने no money for terror, fighting terrorist financing पर एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन के आयोजन का भी समर्थन किया है। इंडिया ने भी इस चीज़ को सपोर्ट किया है कि भाई फायर जो टेरर फंडिंग होती है उस पर कोई ना कोई कानून बनना चाहिए, उसके ऊपर आपका एक सम्मेलन होना चाहिए, उसके बारे में कहा और फ्रांस ने भी इसको सपोर्ट किया। तो दो, no money for terror, fighting terrorist financing, इस पर दोनों ही देशों के एक सुर हैं। तो आतंकवाद से मुकाबला, हिंद महासागर में साझा हित, और तीसरा ये कि फ्रांस द्वारा भारत का कई मामलों में समर्थन किया गया। जैसे फ्रांस कश्मीर पर भारत का लगातार समर्थन करता आ रहा है, जबकि पाकिस्तान के साथ उसके संबंधों में हाल के दिनों में कमी देखी गई। साथ ही साथ आप जानते ही हैं कि रक्षा समझौते में हमने जो राफेल है वो फ्रांस से ही इंपोर्ट करवाया, तो राफेल के ख़रीदी के बाद से हमारे और फ्रांस के रक्षा क्षेत्र में संबंध काफ़ी ज़्यादा घनिष्ठ हुए हैं। ठीक है, तो हम ये लगातार देखते जा रहे हैं कि कई फ्रंट्स पे, चाहे वो म्यूचुअल आपके किसी क्षेत्रीय जियोपॉलिटिक्स में साझा हित की बात हो, चाहे टेररिज्म से मुकाबले की बात हो, या फिर किसी मामले में एक दूसरे को सपोर्ट करने की बात हो, इंडिया और फ्रांस के रिलेशंस काफ़ी ज़्यादा बेहतर हुए पिछले कुछ दिनों में, जिस पर आपको अभी इस विज़िट पे भी कुछ रिफ्लेक्शंस देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो ये कुछ बातें पीएम मोदी के three day three nation visit के जो एक हफ्ते पहले उन्होंने की थी। ठीक है, तीनों देशों की राजधानी याद रखिएगा। सभी जानते हैं फ्रांस की राजधानी है पेरिस, जर्मनी की राजधानी है बर्लिन और डेनमार्क की राजधानी क्या है? कोपेनहेगन। तीनों देशों के उन राष्ट्र प्रमुखों के नाम याद रखिएगा जो मैंने आपको बताया, जिनसे प्रधानमंत्री ने मुलाकात की। साथ ही जिन मेन आधारों पर ये चर्चाएं हुई उन आधारों को भी मैंने बताया, उसे भी ध्यान में रखिएगा। आपको ये इंडिविजुअल देशों के साथ भारत के जो संबंध है उसका बैकग्राउंड बहुत हिस्ट्री में पढ़ने की ज़रूरत नहीं, ये यूपीएससी लेवल की बातें होती हैं। ठीक है, वो भी बहुत ज़्यादा अलग जब आप international relation as a mains में पढ़ते तब पढ़ते हैं, वरना अभी अगर आप इसको प्रीलिम्स के लिहाज से देखते हैं या फिर तात्कालिक current affairs के डायनेमिक पार्ट के हिसाब से देखते हैं तो फिर इतनी चीज़ें जो हमने पढ़ी वो काफ़ी है। और प्रेजेंट रिलेशन भी theoretical static point of view से काफ़ी है। ठीक है, एकदम बैकड्रॉप में नहीं जाएंगे आप। ठीक, चलिए मूव ऑन करते हैं हम। इसी से निकली हुई एक न्यूज़, भारत नॉर्डिक देशों की द्विपक्षीय वार्ता। तो जो बार बार मैं नॉर्डिक देश नॉर्डिक देश बोल रही हूँ ना, इस नॉर्डिक देश के अंदर पांच देश आते हैं। एक तो ये तीन स्कैंडिनेवियन देश, नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड, उसके अलावा डेनमार्क और आइसलैंड। ये पांच कंट्रीज जो हैं नॉर्डिक कंट्रीज कहलाती हैं। ठीक, और ये कंट्रीज जो हैं अभी आपने देखा है कुछ स्लाइड्स पहले कि बहुत सारी चीज़ों में ग्रीन टेक्नोलॉजी हो या ह्यूमन स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग हो, चाहे इनोवेशन हो, रिसर्च हो, इन चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा अग्रणी है। तो ये जो इनकी तीन दिवसीय यात्रा थी, इसी दौरान इन्होंने सेकेंड इंडो नॉर्डिक समिट में भी हिस्सा लिया। तो अभी हाल ही में फिर मैंने दोहराया कि प्राइम मिनिस्टर ने इस समिट में भी हिस्सा लिया। इसको एक्सक्लूसिवली इसलिए मैं बता रही हूँ कि थ्री डेज के विजिट के दौरान ये समिट हुई। ठीक है, तो भारत के प्रधानमंत्री ने इन पांचों देशों के अपने समकक्षों के साथ कई द्विपक्षीय बैठकें भी की और एक शिखर सम्मेलन में भी भाग लिया इन्होंने कोपेनहेगन में। मतलब ये जो समिट हुई, हालांकि ये पांच देशों के समूह के साथ थी, पर इसका केंद्र क्या था? डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन। तो जो आपने सेकंड विजिट देखी थी ना कि वो डेनमार्क गए थे, वहां पर एक्चुअली में इंडो नॉर्डिक देशों के साथ समिट हो रही थी, वहीं पर वो कोपेनहेगन गए थे। ठीक है, तो ये दूसरा संस्करण था इंडो नॉर्डिक देशों के बीच की इस समिट का, जो कहाँ पे आयोजित किया गया? कोपेनहेगन में। और बैठक डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन में दूसरा सम्मेलन हुआ, चलो ठीक है। दूसरा संस्करण दुनिया को प्रभावित करने वाले दो सबसे महत्वपूर्ण घटनाओं की पृष्ठभूमि पर आधारित था, एक महामारी, दूसरा रूस यूक्रेन युद्ध। ये चीज़ें मैं अभी अभी डिस्कस कर चुकी हूँ कि इस टाइम पर ये ये आपका समिट हुआ। फिर आपको ध्यान में रखना है कि किन चीज़ों पर ख़ास तौर पर बात हुई। तो आप देखिए कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जिस पर बात हुई वो हुई post pandemic post pandemic economic recovery economic recovery, ठीक है। दूसरी बात हुई क्लाइमेट चेंज, तीसरी टेक्नोलॉजी, चौथी इनोवेशन और पांचवी रिन्यूएबल एनर्जी। ये मेन मुद्दे हैं जिनके ऊपर भारत और इन पांच नॉर्डिक देशों के बीच में चर्चाएं हुई। एक तो महामारी के बाद इकोनॉमिक रिकवरी यानी कि आर्थिक पुनर्विकास कैसे किया जाए, दूसरा क्लाइमेट चेंज से कैसे संयुक्त रूप से फाइट किया जाए, तीसरा टेक्नोलॉजी और इनोवेशन। तो मैंने शुरू से कहा ये देश उसमें अग्रणी अग्रणी, तो उसमें हम हमारा ही ज़्यादा छुपा है कि कैसे टेक्नोलॉजी और इनोवेशन वहाँ का जो है उसको इंडिया में इस्तेमाल किया जाए, और वो लोग देख रहे हैं हमारा मार्केट, ठीक है, और रिन्यूएबल एनर्जी। ये पांच मेन टॉपिक्स पर ये आपकी सेकेंड इंडो नॉर्डिक समिट आधारित थी, ठीक है। तो भाई अब पढ़ते हैं अर्थव्यवस्था, व्यापार और निवेश के अलावा शिखर सम्मेलन को कल्याणकारी राज्य की अवधारणा के दृष्टिकोण से देखा जा सकता है, जो पूंजीवाद तथा लोकतांत्रिक प्रथाओं के साथ साथ कल्याण मॉडल को बाजार अर्थव्यवस्था से मिलाता है, ठीक है। मतलब कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी में वेलफेयर का एलिमेंट डालने की भी कुछ बातें इसमें हुई, ठीक। नॉर्डिक देशों ने एक संशोधित और विस्तारित संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत की स्थायी सदस्यता के लिए अपना समर्थन दोहराया। तो पहले भी ये पांच देश इंडिया के संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में परमानेंट मेंबरशिप की बात कह चुके हैं और अभी इस शिखर सम्मेलन में फिर से उन्होंने इस चीज़ को सपोर्ट किया। इंडिया अपनी सदस्यता चाहता है वहाँ पर और ये हमें सपोर्ट करते हैं, ठीक है। भारत ने नॉर्डिक कंपनियों को ब्लू इकोनॉमी क्षेत्र में विशेष रूप से सागरमाला परियोजना में निवेश करने के लिए आमंत्रित किया है। तो हमारी जो सागरमाला परियोजना दक्षिण में इंडियन ओशन में चल रही है उसमें हमें इन्वेस्टर्स चाहिए ग्लोबल लेवल पर, क्योंकि वो बहुत बड़े स्तर की परियोजना है जो कि मैरीटाइम जो टाइम वेस्टेज होता है ट्रांसपोर्ट का उसको कम कर सकती है। तो सागरमाला परियोजना जो इंडिया की एक बहुत ही महत्वाकांक्षी दक्षिण भारत, दक्षिण हिंद महासागर में, मतलब हिंद महासागर में जो परियोजना है उसमें इन्वेस्ट करने के लिए इंडिया ने इनवाइट किया इन पांचों देशों को, जो ब्लू इकोनॉमी क्षेत्र के तहत ये इन्वेस्टमेंट करवाना चाहती है। ठीक है, तो आपको ये याद रखना है कि ये पांच मेन सेक्टर्स हैं। उसके अलावा वेलफेयर एलिमेंट के ऊपर कुछ बातें हुई, पूंजीवाद के साथ साथ कैसे वेलफेयर एलिमेंट की तरफ फोकस किया जा सके। अगली बात जो हुई वो उनका सपोर्ट हमको दिखता है, ख़ासतौर पर यूनाइटेड नेशन की जो सिक्योरिटी काउंसिल है उसकी सदस्यता के लिए जो हम अपना दावा पेश करते हैं उसमें उन्होंने सपोर्ट किया। दूसरा, हम उनका जो इन्वेस्टमेंट सीख कर रहे हैं तो उसमें उन्होंने हमने स्पेसिफिकली बोला कि वो जो सागर वाला प्रोजेक्ट है हमारा ब्लू इकोनॉमिक क्षेत्र के अंदर आप उसमें इन्वेस्ट करिए। भारत की आर्कटिक नीति जो है जिसका जिक्र हम पहले भी कर चुके हैं फिनलैंड के साथ, आर्कटिक क्षेत्र में भारत नॉर्डिक सहयोग के विस्तार के लिए एक अनुकूल ढांचा प्रदान करती है। ठीक है, तो वो जो आर्कटिक वाला क्षेत्र है वहीं पर तो ये नॉर्डिक देश आते हैं। तो हमारी जो आर्कटिक नीति है जिसके बारे में हमने इंडिया फिनलैंड रिलेशंस में पढ़ा था, अगेन ये आर्कटिक क्षेत्र में इंडिया और नॉर्डिक सहयोग के लिए विस्तार के लिए एक अनुकूल ढांचा प्रोवाइड करती है, क्योंकि हमारा फोकस इस आर्कटिक नीति के जरिए उस आर्कटिक सर्कल, आर्कटिक सर्कल का मतलब क्या होता है, ये जो आपका साढ़े छः सौ डिग्री आपका नॉर्थ का है उसके ऊपर से नॉर्थ पोल तक के जितने देश आते हैं ये सारे आर्कटिक नीति के अंदर हमारा फोकस एरिया है। और इसमें हम जो नॉर्डिक देश बोल रहे हैं वो एक्चुअली इसी डिग्री के ऊपर आते हैं, है ना। लेटीट्यूड में साढ़े छः सौ डिग्री से ऊपर के जितने भी लेटीट्यूड्स हैं वो सब आर्कटिक रीजन में आते हैं, क्योंकि साढ़े छः सौ डिग्री क्या है, आर्कटिक सर्कल है, नॉर्थ लेटीट्यूड साढ़े छः सौ डिग्री आर्कटिक सर्कल है, तो उसके ऊपर के जितने देश आते हैं वो आपके आर्कटिक क्षेत्र में आते हैं। तो वहाँ पर हमारा जो ट्रेड का फोकस है उसके अंदर ये नॉर्डिक देश भी आते हैं। ठीक है, तो ये जो पूरी ये दो न्यूज़ थी, ये आप कह सकते हैं एक वाइड तरीके से एक न्यूज़ थी जो इंडिया और यूरोप ख़ासतौर पर आर्कटिक एरिया से जो भी नॉर्डिक कंट्रीज़ हैं उनकी रिलेशंस को हाईलाइट करता है। ध्यान रखने वाली बात यह है कि three nation three ने three day three nation visit थी जिसमें उन्होंने 25 से ज़्यादा मीटिंग की और कई लोगों से बातचीत की, शिखर सम्मेलन में भी बात भा, भाग लिया और side by side side lines में कई बायलेटरल डायलॉग्स भी किए। ठीक है, डेनमार्क में इनकी ये पहली यात्रा थी। सभी देशों के राज्य प्रमुखों के नाम, सभी देशों की राजधानियों के नाम और किन किन मेन एरियाज पर फोकस करके यात्रा हुई थी, आपको ये चीज़ें याद रखनी है, डायनेमिक और स्टैटिक दोनों पार्ट।
ठीक है, चलिए अब एक सिंपल से दो अगले न्यूज़ पर हम मूव ऑन कर लेते हैं। भाई दो देशों को दो नए राष्ट्र प्रमुख मिले हैं। सबसे पहले फिलीपींस। हम जानते हैं हमारे दक्षिण पूर्वी एशिया यानी साउथ ईस्ट एशिया का एक कंट्री है फिलीपींस, जो आसियान का सदस्य भी है। वहाँ पर एक नए राष्ट्रपति चुने गए हैं जो वहाँ के पूर्व तानाशाह मार्कोस के बेटे हैं। ठीक है, तो फिलीपींस में फर्डिनेंड मार्कोस जूनियर वहाँ के नए प्रेसिडेंट चुने गए। मनीला जो कि फिलीपींस का कैपिटल है, ठीक है, तो मनीला में नौ मई में नौ मई को फिलीपीन में सोमवार को राष्ट्रपति के चुनाव के लिए मतदान जारी किया गया और देश के पूर्व तानाशाह के बेटे तथा सुधारों एवं मानवाधिकारों के समर्थक फर्डिनेंड मार्कोस जूनियर इस चुनाव में सबसे मजबूत दावेदार बनकर उभरे। जैसे कि मैंने बताया कि ये पूर्व जो वहाँ के तानाशाह थे फिलीपींस के मार्कोस, उनके बेटे, ठीक है, और इनके जो निकटतम प्रतिद्वंदी थे वो थे लेनी रोब्रेडो। लेनी रोब्रेडो को पूरे चुनाव एजेंडे में आप देखेंगे कि मार्कोस के तानाशाही के दौरान जो कुछ फिलीपींस को नुकसान झेलना पड़ा उन्होंने उसी को मुद्दा बनाया था और उनका ये कहना था कि यदि ये मार्कोस जूनियर आते हैं तो फिर से फिलीपींस उन्हीं तानाशाही के पंजे में जकड़ जाएगा। लेकिन इनके उस प्रोपोगंडा के बावजूद मार्कोस जूनियर जीत गए। ठीक है, तो 30 जून को मार्कोस जूनियर जो हैं छः साल के कार्यकाल के लिए पदभार ग्रहण करेंगे, यानी इनका जो टाइम पीरियड यानी कि इनका जो टर्म होगा वो होगा सिक्स इयर्स। ठीक, तो इनके प्रतिद्वंदी लेनी रोब्रेडो, छः साल इनका टर्म होगा। ठीक, मनीला फिलीपींस का कैपिटल है। ये कुछ बातें स्टैटिक पॉइंट में आप याद रखिए और नाम तो आपको याद रखना ही है। ठीक है, उसके बाद सेम तरह की न्यूज़ है साउथ कोरिया से। साउथ कोरिया में वहाँ के नए राष्ट्रपति चुने गए जिनका नाम है यून सुक योल। यून सुक योल नाम याद रखेंगे। ये वहाँ के तेरहवें राष्ट्रपति बनाए गए हैं और कहा जाता है कि वहाँ पे अभी तक जितने भी चुनाव राष्ट्रपति के हुए उसमें से सबसे कम अंतर से यही जीते हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं जो अगला आंकड़ा यहाँ पर लिखा हुआ है कि इनको 48.6% वोट मिले, जबकि इनके जो निकटतम प्रतिद्वंदी थे जिनका नाम था ली जे म्योंग, उनको 47.8% वोट मिले। तो इनको 48.6 और इनके जो कंटेंडर थे, इनके जो अपोजिशन में थे, उनको 47.8। इस तरह से करीब करीब बराबरी का मामला था और बहुत ही कम अंतर से वहाँ पर ये जीत हासिल उन्होंने की 60 वर्षीय यू सुक योल। ठीक है, ठीक, तो ये आपको करंट डायनेमिक के रूप में याद रखनी है। और जैसे कि मैं बार बार बोलती हूँ, जो भी देश के बारे में आप पढ़ रहे हैं थोड़ी सी जानकारी हासिल करें, या मैं कहूँ उसके जो बेसिक स्टैटिक फैक्टर उसे देख लें। जैसे कि हम साउथ कोरिया की बात कर रहे हैं तो साउथ कोरिया भी हमारा जो ईस्ट एशिया वाला रीजन है, जिसमें China, Japan, North Korea, South Korea आता है, एशिया का पूर्वी हिस्सा। तो साउथ कोरिया पूर्वी एशिया का एक देश है। जैसे फिलीपींस कहाँ का था? दक्षिण पूर्वी एशिया का देश था। साउथ कोरिया कहाँ का है? पूर्वी एशिया का। इसलिए आप देख रहे होंगे ये और इसके पहले फिलीपींस वाले जो राष्ट्र प्रमुख हैं दोनों देखने में थोड़े थोड़े सेम दिख रहे हैं, ठीक है, क्योंकि China, Japan, North Korea, South Korea और साउथ ईस्ट एशिया के कई देशों के लोग जो हैं देखने में एक जैसे दिखते हैं। और यहाँ पे बौद्ध धर्म का बहुत ज़्यादा प्रभाव है। बौद्ध धर्म फिलीपींस में ख़ासतौर पर कहा जाता है कि काफ़ी ज़्यादा बुद्धिस्ट पाए जाते हैं। बुद्ध, बौद्ध, बौद्ध धर्म के लोगों का बहुत ज़्यादा फैलाव फिलीपींस में, और Japan, North Korea, South Korea, Japan और आपका चाइना में तो है ही, ठीक है। तो बहरहाल आपको याद रखना है कि ये पूर्वी एशियन ईस्ट एशिया का एक कंट्री है साउथ कोरिया। इसकी राजधानी है सियोल और इसकी जो मुद्रा है वो है साउथ कोरियाई वॉन। एक्चुअली में ना नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया दोनों की जो करेंसी वो वॉन है, एक है नॉर्थ कोरियन वॉन, एक है साउथ कोरियन वॉन। तो कैपिटल याद रखें, जो पॉलिटिकल इसका पोजीशन याद रखें, उसकी करेंसी हो सके तो याद रखें, राष्ट्र प्रमुखों का नाम याद रखें, ठीक है, दैट इज इट. उसके बाद आ जाते हैं हम आज की अपने सेशन की लास्ट न्यूज़ पर, और वो है एक रिपोर्ट जो कि परिसीमन आयोग ने जारी की है जम्मू कश्मीर के विधानसभा और वहाँ के संसदीय यानी कि लोकसभा सीटों के पुनर्गठन के ऊपर। देखिए, परिसीमन आयोग या डिलिमिटेशन कमीशन, पॉलिटी में आपने अक्सर सुना पड़ा होगा। विधानसभा या लोकसभा की सीटें जो भी निर्धारित होती हैं, जैसे हम कहते हैं इंडिया में पाँच सौ तिरालीस चुनी हुई लोकसभा की सीटें और हर राज्य में वहाँ की जनसंख्या के हिसाब से कुछ विधानसभा सीटें होती हैं, और एक क्षेत्र होता है कि भाई यहाँ से यहाँ की जो जनता है वो इस विधानसभा क्षेत्र में, वहाँ से वहाँ की जनता उस विधानसभा क्षेत्र में, सेम गोज विथ लोकसभा क्षेत्र। तो ये जो क्षेत्र का निर्धारण होता है ना, ये एक आयोग करता है जिसका नाम है परिसीमन आयोग। इसको हम इंग्लिश में कहते हैं क्या? डिलिमिटेशन कमीशन, डिलिमिटेशन कमीशन, परिसीमन आयोग। तो इसी परिसीमन आयोग ने जो विधानसभा और लोकसभा क्षेत्रों का निर्धारण और रीअरेंजमेंट, पुनर्गठन वगैरह करता रहता है लेटेस्ट सेंसस के हिसाब से, लेटेस्ट अरेंजमेंट के हिसाब से, उसने जम्मू कश्मीर का भी डीलिमिटेशन किया, विधानसभा की सीटों से रिलेटेड भी और लोकसभा से सीटों से रिलेटेड भी। और आप जानते हैं कि ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि जम्मू कश्मीर का जो विशेष दर्जा है वो समाप्त कर दिया गया, तो इसके बाद ये सारी चीज़ें ज़रूरी भी थी। तो पहले एक नज़र हम उन पॉइंट्स पर देख लेते हैं जो स्लाइड में है। जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 ने विधानसभा में सीटों की संख्या बढ़ा दी।
ठीक है, तो ये जो पुनर्गठन अधिनियम आया 2019 में, उसमें विधानसभा की जो सीटें हैं वो बढ़ गई। तत्कालीन जम्मू कश्मीर राज्य में 111 सीटें थी, कश्मीर में 46, जम्मू में 37 और लद्दाख में 4। साथ ही 24 सीटें पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर यानी पीओके के लिए आरक्षित थी। 2019 में जम्मू कश्मीर के विशेष दर्जे को निरस्त करके बाद में विधानसभा और संसदीय दोनों सीटों का परिसीमन संविधान द्वारा शासित होता है। जाहिर सी बात है कि विशेष दर्जा समाप्त हो गया तो अब इसका परिसीमन होना तय है, डिलिमिटेशन होना तय है कि सीटों का बंटवारा कैसे होगा। तो इसी वजह से ना 6 मार्च 2020 को ये डिलिमिटेशन कमीशन खासतौर पर जम्मू कश्मीर को परिसीमित करने के लिए बनाया गया। तो ये जो इसकी रिपोर्ट आई है, ये आयोग 6 मार्च 2020 को बनाया गया था। इसकी अध्यक्षता सर्वोच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायमूर्ति रंजना प्रकाश देसाई ने की। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डायनेमिकली याद रखेंगे। तो जम्मू कश्मीर के डिलिमिटेशन के लिए जो आयोग बना उसके चेयरमैन कौन थे? सर्वोच्च न्यायालय के रिटायर्ड जज रंजना प्रकाश देसाई। इसमें मुख्य चुनाव आयुक्त और जम्मू कश्मीर के मुख्य चुनाव अधिकारी तथा जम्मू कश्मीर के 5 सांसद सहयोगी सदस्य के रूप में शामिल थे। जम्मू कश्मीर में अगर आप लोकसभा की सीटें देखेंगे तो आप अगर मेरा प-, कभी पार्लियामेंट का चैप्टर अटेंड करे होंगे या आपने खुद से भी पढ़ा होगा तो आप जानते हैं कि जम्मू कश्मीर से जब वो अलग नहीं हुआ था या उसका विशेष राज्य का दर्जा समाप्त नहीं हुआ था या वो यूनियन टेरिटरी नहीं बना था, उसके पहले जम्मू कश्मीर से टोटल मिलाकर के 6 लोकसभा की सीटें आती थी। अब उसके बाद जब जम्मू कश्मीर को एक यूनियन टेरिटरी बना दिया गया और उसके बाद लद्दाख को अलग कर दिया गया तो 6 में से एक सीट लद्दाख को चली गई और 5 सीट जम्मू कश्मीर के पास रह गई। भाई आप ये तो चीज़ जानते हैं ना कि ये जो पूरा आपका जम्मू कश्मीर है इस, इसमें पहले लद्दाख भी शामिल था। तो कुल मिला के इस जम्मू कश्मीर लद्दाख को मिला के जो राज्य था उसमें से 6 लोकसभा सीटें थी। ठीक है, अब जब लद्दाख को अलग कर दिया गया तो इस 6 में से एक सीट लद्दाख को दे दी गई और जम्मू कश्मीर को बाकी की 5 सीटें दे दी गई। तो फिलहाल अगर आप देखेंगे तो जम्मू कश्मीर वाला जो एरिया है जो अब यूनियन टेरिटरी बन गया है उसकी ऑलरेडी 5 लोकसभा सीटें हैं। ठीक है, तो जो भी परिसीमन हुआ ना वो जम्मू कश्मीर के अंदर आने वाले 5 लोकसभा सीटों का हुआ। ठीक है, ठीक। तो 2020 को बनी हुई इस परिसीमन आयोग की अध्यक्षता इन्होंने की और इसके जो 5 सांसद फिलहाल लोकसभा में हैं इन्होंने भी इस कमेटी में अपना योगदान दिया था। अब इसकी सिफारिशें देख लेते हैं कि इन्होंने फिर क्या अपनी रिपोर्ट में सिफारिशें दी। आयोग ने 7 विधानसभा सीटों की वृद्धि की है। This is important. कितनी सीटें बढ़ाई? 7 सीटें बढ़ाई गई हैं। 7 विधानसभा सीटों की वृद्धि की गई है। जम्मू में 6, अब 43 सीटें और कश्मीर में अब 47 सीटें। अभी आपने इसके पहले देखा था ना कि जम्मू में 37 थी और कश्मीर में छियालीस। तो यहाँ पर थोड़ा सा बदलाव किया गया है। जम्मू जम्मू में आपका तिरालीस है और इसमें सैतालीस किया गया। ठीक है, तो इस तरह से कुल मिलाकर के सात सीटें बढ़ाई गई इन्होंने विधानसभा क्षेत्र में। इस क्षेत्र में पांच संसदीय क्षेत्र भी है, जैसे कि आपको बताया मैंने, पांच सांसद जाएंगे यहाँ से, उनका परिसीमन थोड़ा बहुत किया गया। परिसीमा आयोग ने जम्मू और कश्मीर क्षेत्र को एकल केंद्र शासित प्रदेश के रूप में रखा है। आयोग ने विधानसभा में कश्मीरी प्रवासियों के कम से कम दो सदस्यों के प्रावधान की सिफारिश की है। ठीक है, तो ये जो कश्मीरी पंडितों का मुद्दा वहाँ पर उठा हुआ है, तो उनको भी थोड़ा सा संरक्षण देने के लिए आयोग ने ये भी एक रिकमेंडेशन किया है कि कम से कम दो सदस्य जो हैं वो इसमें होने चाहिए। कहाँ पर? विधानसभा में। तो जो भी एट्रोसिटीज़ कश्मीरी पंडितों के ऊपर हुई, वहाँ पे उनका जो भी पुश्तैनी हक था और जिस तरह से उनको वहाँ पे ट्रीट किया जाता है, उनकी सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए, उनको एक पॉलिटिकल सिक्योरिटी देने के लिए भी ये सिफारिश रखी गई। तो ना सिर्फ इस आयोग ने ये पांच जो संसदीय क्षेत्र है उसका पुनर्गठन किया, अब यहाँ पे बढ़ाया नहीं गया ना, पांच लोकसभा की सीटों को बढ़ाया नहीं गया, उसका परिसीमन किया गया, पर जो विधानसभा की सीटें थी एक सौ ग्यारह, उसमें ग्यारह ग्यारह एक सौ ग्यारह में से सात सीटें और बढ़ाई गई। और तीसरी एक और सिफारिश की इन्होंने कि वहाँ के जो कश्मीरी प्रवासी, खासतौर पर कश्मीरी पंडित, उनको कम से कम दो सीटें दी जाएं। तो ये फिलहाल सिफारिश है, अब इनमें क्या फाइनल आगे एक्शन होता है ये देखने वाली बात है। परिसीमन आयोग जो भी सिफारिश करती है उसके बाद संसद में एक बिल के ज़रिए इन चीज़ों को रखा जाता है और यदि पास हो गया तो फिर वो चीज़ें उस एरिया में इम्प्लीमेंट हो जाती हैं। तो विधानसभा क्षेत्रों में सात सीटें बढ़ाई गई, लोकसभा की पाँच सीटों में रीअरेंज किया गया और तीसरा कश्मीरी पंडितों को दो सीटें प्रोवाइड करने की बात की गई इस परिसीमन आयोग द्वारा। परिसीमन आयोग पूरे देश में विधानसभा और लोकसभा क्षेत्रों का परिसीमन इन डिलिमिटेशन करती है और जो आप चुनाव क्षेत्र बोलते हैं उसका निर्धारण एक्चुअली यही करती है, ये एक रिकमेंडेशन देती है और फाइनली फिर संसद उसको अप्रूवल देती है। ठीक है, सो that is it. तो इसके अध्यक्ष कौन थे, कब ये आयोग बना, क्यों बना, क्या सिफारिश थी, परिसीमन आयोग क्या है, ये चीज़ें आप थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। जम्मू कश्मीर में कितनी विधानसभा और कितनी लोकसभा सीटें हैं ये भी याद रखेंगे। ठीक है, लोकसभा सीटों के साथ साथ आप ये भी जानते हैं कि जम्मू कश्मीर में चार राज्यसभा की भी सीटें हैं। तो जम्मू कश्मीर में आप देखें तो लोकसभा की पांच सीटें हैं और राज्यसभा की चार सीटें हैं।
ठीक है, क्यों वहाँ पे राज्यसभा की चार सीटें? क्योंकि वहाँ पे विधानसभा है। तो अभी तक तो चीज़ें बदली नहीं गई, लेकिन पहले ऐसा था कि वहाँ के लोग चार लोगों को भेजते थे। लद्दाख के खाते में कोई राज्यसभा की सीट नहीं आई, तो पूरी चार चार जो राज्यसभा की सीट है वो जम्मू कश्मीर के खाते में आई। ठीक, सो दैट इज इट. इतनी ही चीज़ें थी जो आज के current affairs के सेशन में हमको डील करनी थी, जो आपके इस मंथ की स्टार्टिंग से लेकर अब तक के जो कुछ पॉलिटी के क्षेत्र में प्रमुख घटनाएं हुई उसकी डायनेमिक और स्टैटिक पार्ट से रिलेटेड है। होप आपको ये चीज़ें समझ में आई हो, कहीं कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीक अगले वीडियो में पॉलिटी current affairs को लेकर। Thank you so much.